हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले second T twenty I match के बारे में, जो कि होने वाला है आयरलैंड और इंडिया, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच रात को नौ बजे स्टार्ट होगा, वेन्यू होने वाला है the village Dublin में। ठीक है, लास्ट मैच बहुत बहुत बढ़िया रहा हमारे लिए, हैरी टेक्टर हमारे लिए गेम चेंजर रहे थे। इस मैच में ऐसा कौन सा प्लेयर रहेगा जो हमारे लिए गेम चेंजर बनेगा? लास्ट मैच में ऋतुराज गायकवाड़ ने ओपन नहीं किया था इंडिया के लिए, उसके क्या रीजंस थे और क्या इस मैच में ऋतुराज गायकवाड़ ओपन करेंगे, वो देखने लायक बनेगा। क्या इंडियन टीम में चेंजेस होंगे, इसके भी ऊपर हम लोग बात करेंगे और इस मैच के गेम चेंजर्स जो हमारे लिए गेम चेंजर बन सकते हैं उस पर भी हम लोग बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको करना क्या, आपको Telegram चैनल से ज्वाइन होना है। Telegram चैनल की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और जरूर ज्वाइन हो जाना, फाइनल अपडेट्स मिलेंगे और बाकी सारे मैचेस के टीम्स भी आपको यहीं पे मिल जाएगी। बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग पिच रिपोर्ट के बारे में। तो ग्राउंड बहुत छोटा है, सबसे पहले बात तो ग्राउंड बहुत छोटा है, बिल्कुल सिक्सेस लगाना बहुत बड़ी बात नहीं, बहुत आसानी से आप सिक्सेस लगेंगे। हो सकता है कि फोर्स कम लगे और सिक्सेस ज़्यादा लगे, but but weather again same weather situation है जैसे फर्स्ट मैच में थी, या फिर आप उससे ख़राब भी कह सकते हो। ठीक है, पिछले मैच में तो चलो बारह बारह ओवर्स का गेम हो गया, हो सकता है इस मैच में वो भी ना हो, कुछ कह नहीं सकते हो। आयरलैंड में कुछ इस तरीके से सिचुएशन अभी चल रही है, बट होपफुल रहे कि यार मैच हो जाए, जितने भी ओवर्स हो एटलीस्ट मैच हो और पूरा मतलब मैच देखने को मिले। और अगर पिछले मैच में देखोगे तो आयरलैंड ने एक सौ आठ बना दिए थे और इंडिया ने एक सौ ग्यारह बहुत आसानी से बना दिए। बारह बारह ओवर का मैच था, प्योर बैटिंग विकेट थी और बट हाँ पेसर्स के लिए बहुत कुछ था, बहुत कुछ था पेसर्स के लिए, सीम मूवमेंट अवेलेबल था और बहुत हेल्प मिल रहा था। But at the same time batters के लिए पिच भी बहुत अच्छी थी, बैट पे बॉल बहुत अच्छे से आ रहा था और बड़े शॉट्स लगाना बहुत आसान था। ग्राउंड छोटा है तो इजीली रन बनते आपको दिखेंगे। मुझे लगता है अगर इंडिया टॉस जीतेगी तो मुझे लगता है पहले बैटिंग करने का डिसीजन ले सकते हैं, अगर वेदर क्लियर है, और अगर वेदर पिछले मैच जैसा है तो बॉलिंग ही लेगी। तो देखते क्या ही होता है। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं आयरलैंड के बारे में। तो कुछ इस तरीके से आयरलैंड की टीम रही थी पिछले मैच में। पॉल स्टर्लिंग ने सिर्फ चार रन बनाए थे, बताया था भी आपको वीडियो में भी प्लस टेलीग्राम पे भी कि ये फ्लॉप होंगे। बालबेरिन ने जीरो बनाए थे, गैरेट डेलानी ने आठ रन बनाए थे, लॉकन टकर ने एटीन बनाए थे। बट हमारे game changer Harry Tector sixty four की जबरदस्त पारी खेली और हमारे लिए गेम चेंजर बने, हमें जिताया भी था। जॉर्ज डॉकरेल ने चार रन बनाए थे, मार्क अडेर को एक विकेट मिला था दो ओवर में, एंड मैकब्रीन विकेटलेस रहे थे, जोशुआ लिटल को एक विकेट मिला था और क्रेग यंग को मिली थी दो विकेट्स। ठीक है, कुछ इस तरीके से रहा था। और Connor Wolford zero wicket, I think Mark Adair को जीरो विकेट्स थी। ओके, मार्क अडेर को कोई विकेट नहीं मिला था, मार्क अडेर को जीरो विकेट्स थी। कॉनर वोल्फर्ड जिन्होंने डेब्यू किया था दो ओवर में अठारह रन दिए थे, मतलब बॉलिंग ठीक रही थी। ठीक है, बढ़ते आगे ये कुछ overall stats plus recent form आपको देखने को मिल जाएगा आयरिश प्लेयर्स का, आप लोग चेकआउट कर सकते हो अगर आपको चेक करना है, ठीक है। हम लोग अभी बात करेंगे इंडिया की, तो कुछ इस तरीके से इंडिया की प्लेइंग इलेवन रही थी पिछले मैच में। उमरान मलिक को चांस मिला था हर्षल पटेल के जगह पे, संजू सैमसन को चांस नहीं मिला था, दीपक हुड्डा को खिलाया गया था जो मेरे हिसाब से सही चीज करी गई थी। और बट पिछले मैच में क्या हुआ था, ऋतुराज गायकवाड़ ने ओपन नहीं किया था, उसका रीजन ये था कि उनको फील्डिंग करते वक्त निगल हुआ था और उसी चक्कर में ऋतुराज गायकवाड़ ने ओपन नहीं किया। हाँ, बट हुडा ने ओपन किया था ईशान किशन के साथ, और क्या पारी खेली थी हुडा ने, सैंतालीस not out बनाए थे उनतीस बॉल में। ईशान किशन ने भी अच्छा स्टार्ट दिया था छब्बीस in eleven ball, but Surya Kumar Yadav का कमबैक उतना अच्छा नहीं रहा, पहले बॉल पे लेग बिफोर हो गए थे। हार्दिक पांड्या ने चौबीस अच्छे बनाए थे प्लस एक विकेट निकाली थी। Dinesh Karthik not out five run थे। अक्षर पटेल ने एक ही ओवर डाला था, भुवनेश्वर कुमार ने बढ़िया बॉलिंग करी, तीन ओवर में sixteen run one wicket. Avesh Khan को दो ओवर में बाईस रन देके एक विकेट, चहल को भी एक विकेट थे जो प्लेयर ऑफ the match बने थे, और उमरान मलिक विकेट लेस रहे थे अपने डेब्यू मैच में और अपने डेब्यू ओवर में एक ओवर में फोर्टीन रन दिए थे, ठीक है। क्या इंडियन टीम में चेंजेस होंगे? देखो अगर ऋतुराज गायकवाड़ फिट नहीं है तो मोस्ट लाइकली संजू सैमसन खेलते हुए दिखने चाहिए और डायरेक्टली ईशान किशन के साथ वो ओपन भी कर सकते हैं, या फिर हुडा के साथ ही ओपनिंग करवाई जा सकती है, देखते क्या ही होगा, ठीक है। या फिर सूर्या से भी ओपनिंग करवाई जा सकती है। क्या बॉलिंग में चेंज होगा? चाहे टीम तो अर्शदीप सिंह को चांस दे सकती है भुवनेश्वर कुमार की जगह पे, बट I don't think एक ही मैच में कुछ ज़्यादा चेंज होगा, बट करना चाहिए। मुझे लगता है भुवनेश्वर कुमार की जगह पर अर्शदीप सिंह को चांस मिलना चाहिए, because इस सीरीज के बाद ना इन लोगों को चांस ज़्यादा मिलने नहीं वाला, because England series से आपको इंडिया की जो मेन टीम है, जो ग्यारह प्लेयर्स के लिए इंडिया देख रही है वर्ल्ड कप के लिए, वही ग्यारह प्लेयर्स आपको मोस्टली दिखेंगे। तो अक्षर अर्शदीप सिंह को यहाँ पे अगर चांस मिल जाए तो बहुत सही बात रहेगी। बाकी इंडियन प्लेयर्स के अगर हम लोग रिसेंट फॉर्म की बात करें तो आप लोग ये चेकआउट कर ले सकते हो। साउथ अफ्रीकन सीरीज जो रही थी उसमें सब प्लेयर्स ने क्या किया था आप वो चेकआउट कर लो, और ये इनके I P L के स्टार्ट्स आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों बनाते हैं small league team. Wicket के सेक्शन में आपको मिलते हैं टकर और दिनेश कार्तिक, ठीक है। अगर संजू सैमसन खेलते तो ये इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे because ये ओपन करने के फिर हाई चांसेस रखते हैं, ठीक है। तो फिर अगर ओपन करते तो हम लोग डायरेक्टली अपनी टीम में ले लेंगे। अभी के लिए लोकन टकर को लेते हैं। चलते बैटिंग सेक्शन में, ईशान को लिया, दीपक हुड्डा को लिया और यहाँ पे सूर्या को लिया। देखो अब अगर संजू सैमसन खेलते हैं फिर ऋतुराज गायकवाड़ ही कंटिन्यू करते हैं तो हुडा नंबर चार पे आएंगे, तो फिर मैं यहाँ पे हुडा को टॉप करके ऋतुराज गायकवाड़ को ले लूंगा, ठीक है। और अगर संजू सैमसन खेलते हैं वो ओपन करते हैं तो फिर मैं यहाँ पे संजू सैमसन को ले लूंगा। तो ये हम लोग डिपेंड रहेगा जो हम थर्ड बैटर लेंगे वो according to playing eleven according to batting order लेंगे, बट इस पॉइंट पे हुडा को ही प्रेफर करते हैं। अब यहाँ पे हैरी टेक्टर है, पॉल स्टर्लिंग है, मैंने टेक्टर को ही फिर से प्रेफर किया। आप चाहो तो स्टर्लिंग ले लो because देखो न्यू बॉल के साथ ही फिर से परेशान होंगे, फॉर्म भी उतना अच्छा नहीं रहा था रिसेंटली टी ट्वेंटी ब्लास्ट में। हम लोगों ने पिछले मैच में पिछले मैच की वीडियो में बात करी थी। बालबरी ने ठीक प्लेयर है, मतलब अच्छे प्लेयर है, but T twenty like player है नहीं मेरे हिसाब से, बट आप स्टिल इनको ग्रैंड लीग ट्राई करो because wicket generally फेंकते नहीं है। ऋतुराज गायकवाड़ जैसे ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं। त्रिपाठी अगर चांस मिलता है टीम संजू सैमसन के ऊपर अगर त्रिपाठी को खिलाती है और ओपनिंग करवाती है तो हम लोग त्रिपाठी को ले लेंगे, ठीक है। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक को लिया, गैरेट डेलानी को ले लिया, दोनों मैंने प्लेयर्स ले ले। गैरेट डेलानी क्या बॉलिंग करेंगे, देखो पूरे बीस ओवर का मैच हुआ तो करेंगे, बट अगर फिर से मैच शॉर्ट हुआ तो बॉलिंग नहीं करेंगे, ये बात याद रखना। George Dockrell same, George Dockrell का वही सीन है, अगर पूरे बीस ओवर का मैच हुआ तो बॉलिंग करेंगे वरना बॉलिंग नहीं करेंगे, बट दोनों बैटिंग कर लेते हैं। मोस्टली गैरेट डेलानी जो वन डाउन आएंगे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। अक्षर पूरे अगर बीस ओवर का मैच हो रहा है तो फिर इंपॉर्टेंट पिक है, गेम चेंजर पिक है। एंडी मैकब्रिन ग्रैंड लीग ही ट्राई करो, ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा, बट अगर कर्टिस कैंपर इस मैच में रिटर्न आते हैं तो आप इनको प्रेफर कर सकते हो ओवर गेरेट डेलानी। क्यों? Because ये आपको बॉलिंग जरूर दे देंगे, ठीक है, अय्यर नहीं खेलेंगे। चलते बॉलिंग सेक्शन में, सबसे पहले लिया भुवी को, फिर लिया युजवेंद्र चहल को। अब हम सिर्फ इंडिया का एक ही प्लेयर ले पाएंगे, छह इंडियन प्लेयर्स ऑलरेडी ले चुके हैं, तो बॉलर ही मैं लेने की कोशिश करूंगा। तो उसमें एक तो आवेश खान है और उमरान मलिक है, इन दोनों में से कोई एक। तो आप चाहो आवेश ले सकते हो, आप चाहो उमरान मलिक ले सकते हो। अगर अगर मैच शॉर्ट हुआ तो मैं आवेश खान को ले लूंगा, अगर मैच पूरे बीस बीस ओवर का हो रहा है तो उमरान मलिक को प्रेफर करूंगा। तो इस पॉइंट में मैंने उमरान मलिक को ही लिया है। अब हमें लास्ट पिक लेना है जो हमें आयरिश प्लेयर लेना है, तो क्रेग यंग को ले लो। पिछले मैच में हम लोगों ने बात करी थी, बढ़िया बॉलिंग करी, दो विकेट ले गए, तो आप क्रेग यंग को ले सकते हो, या फिर आप जोशुआ लिटल ले सकती है, एक अच्छे लेफ्ट आर्म पेसर है। मार्क अडेर एक अच्छे बॉलर जो बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। ओलिफर्ट ने डेब्यू किया था पिछले मैच में, अच्छा फॉर्म है रिसेंटली, इनमें से कोई भी ले सकते हो। या फिर सेफ ऑप्शन पॉल स्टर्लिंग, सीधा सीधा ले लो, बात खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो आप ये कर सकते हो, या फिर अगर कर्टिस कैंपर खेल जाए आप कर्टिस कैंपर ले सकते हो। तो ये फाइनल जो आयरिश प्लेयर है आप अपने हिसाब से ले लेना, मैं यहाँ पे क्रेग यंग को ले रहा हूँ। और गाइस कुछ इस तरीके से मैं अपनी टीम बना रहा हूँ, ओके। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इंडियन बैटिंग ऑर्डर बहुत मैटर करेगी, जो ऋतुराज गायकवाड़ गायकवाड़ वाला सीन है ना वो बहुत मैटर करेगा। अगर गायकवाड़ खेलेंगे तो ओपन करेंगे, अगर गायकवाड़ नहीं खेलते हैं तो फिर कौन ओपन करेगा? क्या संजू सैमसन को चांस मिलता है या फिर कोई और ओपन करता है ईशान किशन के साथ? ये देखने लायक बनेगा, उसके अकॉर्डिंग हम लोग हमारे बैटर्स डिसाइड करेंगे। इस पॉइंट पे मेरी ये टीम बनती है। हाँ एक और बात, अगर संजू सैमसन खेल गए तो हम लोग यहाँ पे लोकन टक्कर को ड्रॉप कर देंगे अगर संजू सैमसन को लेना है तो, ठीक है, ये बात याद रखना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं तो ईशान किशन जो ओपन करते हैं सेफ ऑप्शन है। हार्दिक पांड्या, देखो ये ना कैप्टन है तो फिर ये खुद को बॉलिंग जरूर देंगे, जैसे इन्होंने पिछले मैच में दो ओवर खुद से करवाए थे, ठीक है, तो ये फिर से कर सकते हैं ऑब्वियसली, तो आप इनको जरूर कंसिडर करो। और फिर बाकी चहल और उमरान मलिक, भुवनेश्वर कुमार जैसे प्लेयर तो है ही आपके पास जिनको आप ट्राई कर सकते हो। इस पॉइंट पे मैं यहाँ पे चहल को मेरी कैप्टन से दे रहा हूँ और वाइस कैप्टन से मैंने यहाँ पे दिया ईशान किशन को। आप रिवर्स कर सकते हो इसका, क्यों? Because मैंने पिछले मैच में थोड़ा देखा था, ये जो आयरिश प्लेयर्स थे ना इनको पता था, लास्ट टाइम छः विकेट निकाली थी चहल ने इनके सामने जब दो हज़ार अठारह में मैचेस हुए थे सेम वेन्यू पे।
तो इन्होंने पिछले मैच में ना चहल के अगेंस्ट कोई रिस्क नहीं लिया, सिंगल डबल करके ही चहल को निकाल लिया था, एक ही विकेट दिया था। तो अगर फिर से ऐसी कुछ सोच होती है तो फिर चहल विकेटलेस जा सकते हैं, ये बात याद रखोगे। तो उस हिसाब से आप क्या कर सकते हो, captain vice captain simply reverse कर सकते हो। और अगर इंडिया की पहले बॉलिंग तो आप भुवनेश्वर कुमार को भी वी सी कर सकते हो, जो हम लोगों ने पिछले मैच में भी किया था, हम लोगों ने तो कैप्टन कर दिया था, तो आप ये चीज़ भी कर सकते हो, ठीक है। और चाहो अगर पहले बैटिंग इंडिया की तो सूर्या को कंसिडर करो, या फिर हार्दिक पांड्या सेफ वी सी रहेंगे अगर इंडिया के पहले बॉलिंग है, सॉरी माफ करना, इंडिया की अगर पहले बैटिंग है तो हार्दिक पांड्या को वी सी कर सकते हो। तो ये रहेगी चॉइस में मोस्टली चहल और हार्दिक पांड्या में सोचूंगा किसके साथ जाना है, बाकी देखते हैं क्या ही कॉल लेंगे। बट ईशान किशन, हार्दिक पांड्या, चहल, इन तीनों में मोस्टली मेरी कैप्टन वाइस कैप्टन से रोटेट हो सकती है। बट अगेन वेदर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा, वेदर किस तरीके से कितने ओवर्स का मैच होता है, क्या होता है, उस हिसाब से हम लोगों को कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। तो इन्वेस्टमेंट अगेन कम ही रखोगे, जैसे मैं पिछले मैच में बोला था, because last match में चलो मैच स्टार्ट होने से पहले ही बारिश आ गई थी तो टाइम एक्सटेंड हुआ था, बट मैच स्टार्ट हो जाता है टाइम पे नौ बजे, और साढ़े नौ बजे अगर बारिश आ जाती है तो फिर हम लोग टीम भी एडिट नहीं कर पाएंगे, समझ रहे हो। तो फिर इन्वेस्टमेंट भी उस हिसाब से रखोगे, कम लेके ही चलोगे तो आपके लिए ठीक रहेगा। बाकी फाइनल अपडेट्स के लिए Telegram Channel से जुड़ो, Telegram Channel पे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे, वेदर के क्या सीन है क्या नहीं है, उसके अकॉर्डिंग हमारी फाइनल टीम चेंज होगी और फाइनल टीम मैं आपको Telegram Channel पे अपडेट कर दूंगा। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हो। वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक कर दो, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.